सो, अभी तक हम लोगों ने मोटा मोटी अंदाज लग गया है सर्च इंजन कैसे काम करता है, कीवर्ड कैसा है। अब गूगल कैसे काम करता है? गूगल तीन हिस्से में काम करता है। पहला जो हिस्सा होता है उसको हम लोग बोलते हैं क्रॉलिंग, यानी कि गूगल फ्री ओपन वेबसाइट ऐसी होती है, फ्री मतलब कि ऐसी वेबसाइट जिसमें लॉगिन करने के लिए जरूरी नहीं है, आप लॉगिन करने की जरूरत नहीं है, ओपनली आप देख सकते हो बगैर लॉगिन किए हुए। जैसे टाइम्स ऑफ इंडिया में जाओगे तो कोई लॉगिन करने की जरूरत नहीं, बट जीमेल में लॉगिन करने की जरूरत पड़ेगी, करेक्ट। तो जीमेल को नहीं देखेगा गूगल, लेकिन गूगल टाइम्स ऑफ इंडिया के कंटेंट को देख सकता है। तो सबसे पहले गूगल क्रॉल करता है। क्रॉल मतलब क्या होता है कि अपना एक छोटा सा प्रोग्राम जिसको bot, spider, Google bot, crawler, ये सब चीज बोलते हैं, वो छोड़ देता है पूरे दुनिया के वेबसाइट के अंदर में। और वो क्या करता है, उसका एक ही काम है कि भैया उस वेबसाइट का डेटा को कलेक्ट करके अपने एक डेटाबेस में, यानी कि अपने एक डायरी के अंदर में नोट करना, अगर लेमन लैंग्वेज में बात करें तो। डिजिटल डायरी होती है इसलिए बहुत सारी चीज़ उसके अंदर में कर सकते हैं, अपने एक डेटाबेस के अंदर में वो डालते रहता है। तो किस किस टाइप के कंटेंट, तो वेबसाइट का टाइटल क्या है, उसके अंदर का कंटेंट क्या है, उसका यूआरएल क्या है, कितने इमेजेस यूज हो रहे हैं, इमेजेस का साइज क्या है, फलाना ढिमकाना, ये सारी की सारी डेटा गूगल कलेक्ट करता है और अपने पास में रखता है, क्योंकि उसी के बेसिस पे फिर होगा, राइट। अब इसको इस तरह से इक्विवेलेंट समझिए आप कि अगर आपके पास में एक मोबाइल फोन है और मोबाइल फोन में arbab usmani का कोई नंबर सेव नहीं है, तो उसके बाद में भी अगर आप arbab usmani सर्च कीजिए अपने कॉन्टैक्ट में जाके, तो आपको arbab usmani नहीं मिलेगा, क्योंकि आपने नंबर ही नहीं सेव किया। इसका मतलब कि अगर आपके डेटाबेस के अंदर में जो मोबाइल का जो मेमोरी है उसके अंदर में arbab usmani का नाम सेव नहीं है तो वो डिस्प्ले नहीं करेगा, करेक्ट। वैसे ही अगर गूगल के डेटाबेस के अंदर में अगर आपकी वेबसाइट का डेटा नहीं है तो गूगल आपको रिजल्ट में शो नहीं कर सकता है। तो पहला जो चरण होता है वो डेटा कलेक्ट करके अपने पास में रखना गूगल कर लेता है, राइट। अब डेटा जब अपने पास में कलेक्ट किया तो उसके बाद में क्या किया, जब जैसे सेव किया तो उस प्रोसेस को बोलते हैं इंडेक्सिंग। तो क्रॉल घूमेगा उसको और इंडेक्सिंग डेटा सेव करने के प्रोसेस को, यानी कि अब इसको इक्विवेलेंट एग्जांपल से समझते हैं। अगर मोबाइल में आपने arbab usmani का नंबर सेव कर लिया तो अब हो गया इंडेक्स, यानी कि अब कोई सर्च करेगा arbab usmani तो वहां पे उसको शो करेगा, रिजल्ट शो करना चालू कर देगा, क्योंकि आपके कॉन्टैक्ट में सेव हो गया नंबर। वैसे ही गूगल के डेटाबेस में जब आपका, आपकी वेबसाइट का डेटा आ जाता है तो उस प्रोसेस को हम बोलते हैं इंडेक्सिंग। और फिर उसका तीसरा जो प्रोसेस होता है गूगल का, उसका नाम, नाम होता है कि शोइंग रैंक, राइट। Now अगर मान लेते हैं कि आपके मोबाइल में कम से कम दस arbab usmani है, या लेट से अरबाब नाम से ही, ठीक है, arbab usmani छोड़ दो तो अरबाब नाम से, कोई अरबाब खान है, कोई अरबाब पठान है, कोई arbab usmani है, कोई अरबाब you know जीनत है, कोई अरबाब फलाना है, ढिमकाना है, ऐसे करके बहुत सारा नाम। तो अगर आप अपने कॉन्टैक्ट के नंबर में सर्च कीजिएगा अरबाब, तो यहाँ पे क्या हो सकता है, या तो बहुत स्ट्रेट नाम दे दे कि भाई अरबाब लिखा हुआ है तो जो अल्फाबेट के हिसाब से arbab usmani एकदम लास्ट में आएगा, लेकिन अरबाब खान जो है चूंकि अरबाब का के आता है तो वो ऊपर की तरफ में आएगा, ये हो सकता है। या वो ये कर सकता है आपका मोबाइल कि जिसको आप लास्ट कॉल किए उनको पहले दिखा दे, या ये कर सकता है जिनको आप सबसे ज्यादा कॉल करते हैं उनको ऊपर दिखा दे आपकी सहूलियत के लिए, ये ऐसा होता है, करेक्ट। वैसे ही गूगल क्या करता है, गूगल भी वैसे ही कुछ काम करता है और वैसे ही सॉर्ट करता है, जिस पे विश्वास करता है उस पर सॉर्ट करता है। तो ये जो मोबाइल करता है इसको हम लोग बोलते हैं एल्गोरिथम, यानी कि कोई एक कोडिंग टेक्निक, सॉर्टिंग टेक्निक को ये यूज कर रहा है आपके नंबर को डिस्प्ले करने के लिए। वैसे ही गूगल जो है अपना एल्गोरिथम यूज करता है किसको टॉप में रखेगा किसको नहीं, उसके लिए। और इसमें 200 ranking फैक्टर गूगल यूज करता है और हजारों सब ranking फैक्टर है, जिसको कलेक्ट करने के बाद में गूगल ये तय करता है कि भाई ये जो वेबसाइट है मेरे यूजर के क्वेरी का सही जवाब दे रही है और इसके जो इंटेंट को है वो सेटिस्फाई करेगी और हम इस पर ट्रस्ट करते हैं। गूगल तब आपको ऊपर की तरफ में दिखाता है। सुनने में थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड लगता है बट सिंपल सा लॉजिक है कि सबसे पहले आपको गूगल क्या करेगा, खोजेगा, फिर अपने डेटाबेस में रखेगा, देन उसके बाद में किसी सॉर्टिंग टेक्निक के थ्रू आपको ऊपर की तरफ में दिखाएगा, यानी टॉप ranking में दिखाएगा अगर आप पे विश्वास करेगा तो। एक सिंपल सा लॉजिक है। ये सुनने में सिंपल लगता है बट इतना सिंपल नहीं है। हम लोग जब क्लासरूम में पढ़ाते हैं सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन तो हम लोग 16 घंटे के लगभग में सिर्फ पढ़ाते हैं और उसके बाद में आप उतना ही घंटे का प्रैक्टिस मानो, यानी कि 30-32 घंटे के अंदर में लोग थोड़ा सा करना स्टार्ट करते हैं सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, रिजल्ट उनको आना स्टार्ट होता है। तो it's, it's, it's a very, मतलब ये बहुत चेस की नीति है, समझे आप। सिंपल, सिंपल सा लॉजिक में समझिए कि एक बहुत बड़ा चेस बोर्ड टाइप का है और इसको आपको कहीं ना कहीं से सीखना चाहिए। इसके लिए आप यूट्यूब या कहीं पे भी आप you know that free content पे भरोसा मत कीजिए, आप कहीं ना कहीं से किसी से सीखिए, किसी के अंडर होकर सीखिए, कहीं से कोर्स कीजिए, वो आपको कम फेलियर देगा, क्योंकि इसमें फेलियर का रेट काफ़ी ज़्यादा होता है, ऐसा नहीं है कि नहीं होता है। लेकिन अगर एक बार सक्सेस में हो जाता है तो ये सक्सेस मतलब कि आपके बिजनेस को ऐसा सस्टेन करता है कि अच्छे अच्छे उसको हिला नहीं सकते। सो, कैसे ये आपके बिजनेस को नहीं हिला सकता और कैसे आपके बिजनेस को फायदा करता है, ये हम लोग देखते हैं अगले चैप्टर में।